हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कीड स्टार्ट स्टेडी आज हम आपको बताएंगे वुल्फ और फोक्स के बीच में क्या अंतर होता है सबसे पहले बात करते हैं दोनों के हिंदी नाम की वुल्फ को हिंदी में बेडिया कहते हैं और फोक्स को हिंदी में लॉंबडी कहा जाता है अक्सर लोगों को लगता है कि बेडिया और लॉंबडी दोनों ये के जानवत हैं लेकिन सबसे पहले हम आपको यह सपष्ट कर रेते हैं कि बेढ़िया और लोंबुडिक दोनों ही अलग-अलग तो जाती हैं दोनों ही जंगले भी हैं और हिंसक भी हैं लेकिन दोनों के वीज में शारीरिक रोप से काफी अज़द होता है इसलिए दोनों अलग-अलग जानवत हैं सबसे पहले ही साइज के बारे में बात कर लेते हैं बेडिया है वो लोंब्री की तुल्ला में बड़ा होता है लोंब्री ही जो चोटी और पतली होती है इसके उपर बाल के एक हुआ की परत जमा होती है और इसकी प्रोष जाड़ू के जैसी होती है। लोंगड़ी अपनी उतक्रेश्ट सुनने और सुनने के शक्ति के लिए जानी जाती है। भोजन की बात करें तो भीडिया आम तोसर बड़े अकार के जानोरों करके उन्हें अपने खाने की रूप में खाता है। जबकि लोंगड़ी हैं फल, केड़े, मुलायम, घास और छोटे जानोरों को मार कर ही अपने भोजन के रूप में उनको खाती है। बेडिय वुल्फ काही बड़े जूंड में रहते हैं इन के जूंड में 15 से तेज बेडिय पाए जाते हैं जब कि लॉंबडी का जूंड होता है वो तो या तिन लॉंबडी के तक स्थी होती है वो अपीले में ही अपना पूंचन है शिकाज करती है एक बड़े बेडिय या वेज बेडिय का जो वजन होता है 65 Kg जोने पैसक किलो क्यास पास ही पाया जैता है बहरत में जहां बहुत की लगा ऐरे रये हुता है नहाँ पर के आदको लोंगे बिशन जाये पिदिक यहीदी लेकिन विडिया हो के हर जग में पाई जाते हैं। आम पोर करेट उत्रे शोत्रों पाई जाते हैं। पासकर संडे जैपोर इनका पाया जाती है। अगर आपको पुझे पसंदाए तो चैनल को दुरू सब्सक्राइब कीजिए तक नमातिवी और विजानकारी लातिवें धन्यवाद